हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सभी? मैं शुभम पुरोहित, आपका Geography एजुकेटर, स्वागत करता हूं आपके favourite YouTube channel Magnet Brains पर। Magnet Brains जो कि फेमस है पूरे इंडिया में क्वालिटी कंटेंट सिस्टमेटिकली प्रोवाइड करने के लिए, जहां पर आपको किंडरगार्टन से लेकर क्लास ट्वेल्थ तक की सभी कक्षाएं मिलती हैं इंग्लिश मीडियम में, और छठवीं से बारहवीं तक आपको क्लासेस मिलती हैं हिंदी माध्यम में। साथ ही साथ अगर आप ई नोट्स और ई बुक्स लेना चाहते हैं तो लिंक है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। हम लोग भारत का भौतिक पर्यावरण इस बुक को पढ़ रहे थे। इस बुक का जो सेकंड चैप्टर है उस चैप्टर का नाम क्या है? संरचना तथा भूआकृतिक विज्ञान। इस चैप्टर को हम लोगों ने पढ़ना स्टार्ट किया था। हम लोगों ने पढ़ा था कि भारत को भू आकृतिक दृष्टि से या भौतिक दृष्टि से छह पार्ट में डिवाइड किया जा सकता है, और इन छह पार्ट को डिवाइड करने के क्रम में आज जो तीसरा जो डिवीजन है वो है प्रायद्वीपीय पठार हम लोगों को पढ़ना है। प्रायद्वीप क्या होता है ये बात तो आप लोगों को बहुत अच्छे से पता ही है। आज हम पूरी डिटेलिंग में पढ़ेंगे कि प्रायद्वीपीय पठार में कौन-कौन सी चीजें हम लोगों को देखने को मिलती हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। हम लोगों को पढ़ने का जो तरीका होगा वो क्या होगा कि हम लोग एक एक स्लाइड वही पढ़ेंगे और एक एक स्लाइड को आगे समझते हुए हम लोग क्या करेंगे, आगे बढ़ेंगे। तो सबसे पहले स्टार्ट करते हैं प्रायद्वीपीय पठार। प्रायद्वीप हम लोगों को पता ही है कि तीन ओर से जो चीज पानी से घिरी होती है उस स्थलाकृति को हम लोग क्या बोलते हैं, प्रायद्वीप या पेनिनसुला। भारत का प्रायद्वीपीय पठार एक अनियमित त्रिभुजाकार आकृति वाला भूखंड है। देखिए भारत का प्रायद्वीपीय पठार एक अनियमित, अनियमित मतलब कोई एक पर्टिकुलर डिजाइन नहीं है, एक जैसी। जैसे हम लोगों को ट्रायंगल हम लोगों को पता होता है तो ट्रायंगल में तो चीजें क्या होती हैं, एक जैसी हम लोगों को भुजाएं देखने को मिलती हैं, लेकिन इस तरीके का ट्रायंगल एग्जैक्ट हम लोगों को प्रायद्वीप में देखने को नहीं मिलता। ट्रायंगल जरूर है लेकिन एग्जैक्ट इस तरीके का नियमित ट्रायंगल हम लोगों को देखने को नहीं मिलता। देखिए यहां पर ये ट्रायंगल यहां पर बन रहा है, ठीक है ये, लेकिन यहां पर इसकी चौड़ाई कुछ अलग है, यहां पर इसकी चौड़ाई क्या है, कुछ अलग है, इसलिए ये नियमित नहीं है, ठीक है। जिसका विस्तार उत्तर पश्चिम में अरावली व अरावली पर्वतमाला व दिल्ली, पूर्व में राजस्थान की पहाड़ियों, पश्चिम में गिर की पहाड़ियों, दक्षिण में इलायची जिसको हम लोग बोलते हैं कार्डेमम की पहाड़ियों तथा उत्तर पूर्व में शिलांग एवं शिलोंग एवं कार्बी एंगलोंग का पठार तक है। कुछ नहीं है, प्रायद्वीपीय पठार की यहाँ पर बाउंड्री आप लोगों को बता दी गई है। और बाउंड्री क्या है, पश्चिम में जो बाउंड्री हम लोगों को देखने को मिलती है, एक पर्वतमाला हम लोगों को पता है पश्चिम में स्थित है राजस्थान के पास, उस पर्वतमाला का नाम है अरावली पर्वतमाला। ये जो है इसकी बाउंड्री डिसाइड होती है। दूसरी बात, यहाँ पर पूर्वी साइड एक हम लोगों को पर्वतमाला देखने को मिलती है जिसको या पठार देखने को मिलता है जिसको हम लोग बोलते हैं राजमहल की पहाड़ियां या राजमहल का पठार। उसके बाद और ज्यादा हम अगर पूर्व में चलें तो हम लोगों को शिलांग एवं कार्बी एंगलोंग का पठार हम लोगों को देखने को मिलता है। अब इस पूरे प्रायद्वीपीय जो पठार है इसकी औसत ऊंचाई कितनी है? औसत ऊंचाई है 600 से 900 मीटर जो है इसकी औसत ऊंचाई। जब हम ऊंचाई की बात करते हैं तो मैंने आप लोगों को बताया था प्रीवियस स्लाइड्स में कि ऊंचाई जो है वो समुद्र तल से नापी जाती है। तो इस ऊंचाई को आप लोग ये भी बोल सकते हैं कि समुद्र तल से जो ऊंचाई है वो कितनी है, 600 से 900 मीटर।
ये गोंडवाना लैंड के टूटने एवं उसके उत्तर दिशा में प्रवाह के कारण बना हुआ है। ये जो आ, क्या बोलते हैं प्रायद्वीपीय पठार जो है ना, ये प्रायद्वीपीय पठार गोंडवाना लैंड के टूटने एवं उसके उत्तरी दिशा में प्रवाह के कारण बना हुआ है। हम लोगों को पता है कि दक्षिण भारत जो है वो गोंडवाना लैंड का क्या है, हिस्सा है। हम लोग जब पृथ्वी की उत्पत्ति पढ़ेंगे ना, तब हम लोग पढ़ेंगे कि पृथ्वी जो है, पृथ्वी का जो ये वाला हिस्सा है वो गोंडवाना लैंड कहलाता है और ये यूरेशियाई जो हिस्सा है इससे जो इसके पास जो है आ रहा है, इसके पास जो है आ रहा है और इस हिस्से को हम लोग बोलते हैं गोंडवाना लैंड। और इससे टूटने के बाद ये जो हिस्सा बचा है, इस हिस्से इस हिस्से से ही कौन से पठार का निर्माण हुआ है, इस हिस्से से ही प्रायद्वीपीय पठार का निर्माण हुआ है। ठीक है, यह गोंडवाना लैंड के टूटने और उसकी उत्तरी दिशा में प्रवाह के कारण बना है तथा यह एक प्राचीनतम भूभाग पेंजिया का एक हिस्सा है। जब हम लोग पृथ्वी की उत्पत्ति पढ़ेंगे तो उसमें आप लोगों को एक विशाल भूखंड का नाम सुनने को आएगा। यह कहा जाता है कि जब पृथ्वी की उत्पत्ति हुई थी ना, तो पृथ्वी की उत्पत्ति के क्रम में जो आज हम लोगों को महाद्वीप दिख रहे हैं अलग अलग, जैसे एशिया महाद्वीप, अफ्रीका महाद्वीप, ऑस्ट्रेलिया और ये सब महाद्वीप जो हैं पहले एक ही भूखंड का हिस्सा हुआ करते थे। जब इस पूरे भूखंड का हिस्सा हुआ करते थे तो इस पूरे एकमात्र भूखंड को बोला जाता था पेंजिया। क्या बोला जाता था? पेंजिया। धीरे धीरे ये भूखंड जो है अलग हुए। जब ये भूखंड अलग हुए तो एक महाद्वीप एशिया बन गया, एक अफ्रीका बन गया, एक ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप बन गया। इस तरीके से सातों महाद्वीप हम लोग सातों महाद्वीप हम लोगों को देखने को मिलते हैं। जिस तरीके से मैंने बताया एक ही महाद्वीप हुआ करता था, सारे भूखंड एक ही हुआ करते थे, भूखंड का नाम क्या था? पेंजिया। इसी तरीके से समुद्र भी एक ही हुआ करता था और उस समुद्र का नाम था पैंथालासा। क्या बोला जाता था? पैंथालासा। लेकिन जब हम पृथ्वी की उत्पत्ति पढ़ेंगे तो ये चीज हम लोग डिटेल में पढ़ेंगे। यहां पर मैंने शॉर्ट में कुछ चीजें आप लोगों को बता दी है, फिर से पढ़ लेते हैं कि यह गोंडवाना के टूटने एवं उसकी उत्तरी दिशा में प्रवाह के कारण बना था, अतः यह प्राचीनतम भूभाग पेंजिया का एक क्या है, हिस्सा है, जो पुराने क्रिस्टलीय आग्नेय एवं रूपांतरित शैलों से बना हुआ है। मतलब जो चट्टान या शैल हम लोगों को देखने को मिलती है यहाँ पर, वो देखने को मिलती है आग्नेय और रूपांतरित शैल। शैल आप लोग पढ़ेंगे जब हम लोगों ने हम लोग पढ़ेंगे दूसरी वाली जो बुक है Geography की, जब हम लोग पढ़ेंगे तो हम लोगों को उसमें पढ़ना रहेगा कि तीन तरीके की चट्टानें होती हैं, एक आग्नेय चट्टान, एक अवसादी चट्टान और दूसरी तीसरी जो होती है वो रूपांतरित चट्टान। तो ये प्रायद्वीपीय जो पठार है वहां पर हम लोगों को आग्नेय चट्टान और रूपांतरित चट्टानें देखने को मिलती हैं, ये बात यहां पर लिखी गई है। नेक्स्ट स्लाइड पर चलते हैं। ये स्लाइड आप लोगों को समझते हुए चलना है। अगर कोई चीज समझ में नहीं आ रही है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करें, वो चीज मैं कोशिश करूंगा आप लोगों को नेक्स्ट स्लाइड में जब हम नेक्स्ट वीडियो लेकर आए तो मैं आप लोगों के कॉन्सेप्ट जो है क्लियर करते चलूं। मैं एक एक लाइन आप लोगों को यहां पर समझाते हुए चल रहा हूं। साथ ही साथ आप लोगों को ये डायग्राम पर भी ध्यान रखना है। डायग्राम में देखिए कुछ चीजें आप लोगों को देखने को मिल रही है, उम्मीद करता हूं साफ साफ दिखाई दे रहा होगा। ये देखिए अरावली श्रेणी यहाँ पर देखने को मिल रही है, ये विंध्यन श्रेणी, ये सतपुड़ा श्रेणी, ये पश्चिमी घाट हम लोगों को देखने को मिल रहा है, ये पूर्वी घाट हम लोगों को देखने को यहाँ पर मिल रहा है। तो ये डायग्राम आप लोगों को जब क्लियर होगा ना तो सारी चीजें अपने आप आने, आने वाली स्लाइड पे समझ में आने लगेंगी। नेक्स्ट स्लाइड पर चलते हैं। <clears throat> सामान्यतः प्रायद्वीप की ऊंचाई पश्चिम से पूर्व की ओर कम होती है, कम होती चली जाती है। यही कारण है कि प्रायद्वीपीय पठार की अधिक अधिकांश नदियां, नदियों का जो बहाव है वो पश्चिम से पूर्व की ओर हम लोगों को देखने को मिलता है। क्या लिखा हुआ है कि प्रायद्वीप की ऊंचाई पश्चिम से पूर्व की ओर कम होती जाती है। देखिए यहां पर जो प्रायद्वीप हम लोगों ने बनाया हुआ है ना, इसकी जो ऊंचाई है पश्चिमी तट पर, इसकी ऊंचाई जो है ना बहुत ऊंची है। मतलब यहां पर ये थ्री डी डायग्राम मैं यहां पर नहीं बना पा रहा हूं, लेकिन यहां पर क्या है, ऊंची ऊंची पर्वतमाला है, ऐसे आप लोग याद रखिए। ये हिस्सा जो है ऊंचा है तो ऑब्वियसली ये वाला हिस्सा कंपैरेटिवली क्या होगा, नीचे होगा। देखिए भारत, भारत जो है ना, भारत, भारत की जो ढाल है, सामान्य जो ढाल है, ढाल हर ढाल तो आप लोगों को पता ही है, स्लोप। भारत की जो सामान्य ढाल है ना वो दक्षिण पूर्वी साइड है। ये दक्षिणी दिशा है, ये पूर्वी दिशा है। इन दोनों दिशा के बीच में जो दिशा है उस दिशा को बोला जाता है दक्षिण पूर्वी, साउथ ईस्ट। भारत की जो सामान्य ढाल है ना वो दक्षिण पूर्वी है, इसलिए आप लोग गौर करेंगे, ध्यान से देखिएगा, भारत की अधिकतर नदियां अपना जल कहाँ ले जाती हैं? भारत की अधिकतर नदियां अपना जल बंगाल की खाड़ी में ले जाती हैं। देखिए मैं डायग्राम बनाता हूं, आप लोगों को समझ में आ जाएगा। ये मैंने भारत का, दक्षिण भारत का डायग्राम बनाया। बहुत सी नदियां जैसे कि यहाँ पर गंगा, फिर यमुना, महानदी, गोदावरी, कृष्णा, कावेरी, ये नदियां कहां पर अपना पानी ले जा रही हैं? यहाँ पर ले जा रही हैं बंगाल की खाड़ी में। तो यही बात तो मैं बोल रहा हूं भैया कि भारत की जो सामान्य ढाल है ना वो दक्षिण पूर्वी साइड है, इसलिए देखिए सारी नदियां यहां पर अपना पानी ले जा रही हैं। तो ये कॉन्सेप्ट है, ऐसा नहीं ये पूछा जा सकता है भाई हमारे पास तो तीन साइड समुद्र है, नदियां अधिकतर अरब सागर में भी तो अपना जल ले जा सकती थी, फिर बंगाल की खाड़ी में क्यों ले जा रही है? क्योंकि बंगाल की खाड़ी साइड ढलान है भाई, जहां पर ढलान होगी पानी भी तो वहीं लुढ़केगा, और जहां पर पानी लुढ़क रहा है उस ढलान का नाम क्या है? दक्षिण पूर्वी ढलान। और यही बात यहां पर लिखी गई है। और एक चीज और है कि ये वाला जो हिस्सा है ना, प्रायद्वीपीय भारत का जो पश्चिमी हिस्सा है ना, कंपैरेटिवली पूर्वी हिस्सा से क्या है, ऊंचा है। ऊंचाई से पानी ऑब्वियसली हम लोगों को ये पता है कि नीचाई की साइड जाता है, तो पश्चिमी घाट की अधिकतर नदियां अपना पानी जो है पूर्वी घाट साइड ले जाती हैं। प्रायद्वीपीय पठार का ढाल देखिए, नेक्स्ट लाइन क्या लिखी हुई है, प्रायद्वीपीय पठार का ढाल उत्तर और पूर्व की ओर है, जो सोन, चंबल और दामोदर नदियों के प्रवाह से क्या है, स्पष्ट है। देखिए ये प्रायद्वीप में फिर से बना रहा हूं, जब प्रायद्वीप में यहां पर बना रहा हूं तो कुछ नदियां, हर नदी ऐसी नहीं है कि जो बंगाल की खाड़ी में ही अपना पानी ले आ रही है। जब प्रायद्वीप का आप ऊपरी हिस्सा देखेंगे तो इस, इस वाले जो हिस्से की जो ढलान है ना वो पूर्व की ओर है या फिर उत्तर की ओर है, इसलिए बहुत सारी नदियां देखेंगे आप लोग, चंबल नदी है, सोन नदी है, अपना पानी जो है उत्तर की साइड ले जाती है। क्यों? क्योंकि ढलान वहां पर क्या है, उत्तरी, उत्तर साइड है। ये देखिए यहां पर लिखा हुआ है प्रायद्वीपीय पठार का ढाल उत्तर और पूर्व की ओर है, जो सोन, चंबल और दामोदर नदियों के प्रवाह से क्या है, स्पष्ट है। हर नदी यहां पर नहीं जा रही, कुछ नदियां उत्तर साइड भी जा रही हैं, क्योंकि प्रायद्वीपीय भारत की जो उत्तरी ढलान है या ऊपरी जो हिस्सा है उसकी ढलान उत्तरी साइड है। यही बात यहां पर लिखी हुई है। दक्षिणी भाग में इसकी ढाल पश्चिम से पूर्व की ओर है, जो गोदावरी, कृष्णा, महानदी और कावेरी नदियों के प्रवाह से स्पष्ट है। यहां जो दक्षिण भारत की नदियां उसकी ढलान तो यहां पर है, ऐसी है, लेकिन उत्तर भारत में जो प्रायद्वीपीय भारत है उसकी जो ढलान है वो उत्तरी साइड हम लोगों को देखने को मिलती है। ये बात यहां पर आप लोगों को समझनी है, ठीक है। ये वाली स्लाइड समझ में आ गई है, नेक्स्ट स्लाइड पर चलते हैं।
प्रायद्वीपीय नदियों में महानदी सॉरी नर्मदा एवं ताप्ती नदियां अपवाद हैं, क्योंकि इनके बहने की दिशा पूर्व से पश्चिम की ओर होती है, ऐसा भ्रंश घाटी से होकर बहने के कारण होता है। वेरी आईएमपी लाइन यहां पर लिखी हुई है, ये लाइन आप लोगों को समझने, समझ में आनी चाहिए। देखिए मैंने अभी तक आप लोगों को क्या बताया, मैंने आप लोगों को बताया भाई कि यहां से बहुत सी जो नदियां हैं ना, दक्षिण भारत की बहुत सी नदियां, बार बार नदियां बना दे रहा हूं, फिर से बना दे रहा हूं, महानदी, गोदावरी, कृष्णा, कावेरी। सर आपने बताया कि बहुत सारी नदियां बंगाल की खाड़ी में अपना जल ले जाती हैं, लेकिन हम लोगों को दो नदियां ऐसी देखने को मिलती हैं और वो नदियां छोटी मोटी नदी नहीं है, अच्छी खासी बड़ी नदियां हैं। वो दो नदियां कौन सी हैं? उन दो नदियों के नाम है नर्मदा और ताप्ती, जिसको बुक में कहीं कहीं तापी भी लिखा गया है। तापी बोल लो या ताप्ती बोल लो, बात एक ही है। तो आप लोग मुझसे पूछेंगे, ये क्वेश्चन आप लोगों को पूछना चाहिए था, मैं खुद ही बता दे रहा हूं। जैसे कि मैंने आप लोगों को बताया कि बहुत सारी नदियां अपना पानी जो है बंगाल की खाड़ी में ले जाती हैं, तो सर दो नदियां तो ऐसी हैं नर्मदा और ताप्ती जो अपना पानी बंगाल की खाड़ी में ना ले जाकर अरब सागर की साइड ले जाती हैं, तो इसका कारण क्या है ये आप लोगों को पूछना चाहिए था, क्योंकि मैंने तो बताया था ढाल दक्षिण पूर्व की साइड है, लेकिन नर्मदा और ताप्ती तो अपना पानी कहाँ ले जा रही हैं, अपना पानी अरब सागर की साइड ले जा रही हैं, तो क्यों, क्या कारण है? इसका कारण यह है कि नर्मदा और ताप्ती जो है ना वो अपवाद है। अपवाद मतलब एक्सेप्शन। पहली बात अपवाद मतलब क्या कि ये जो नदियां हैं ना जो ढाल के विपरीत अपना पानी ले जाती हैं, और इसका कारण ये जो है वो ये है कि ये जो नदियां हैं ना भ्रंश घाटी में अपना भ्रंश घाटी में प्रवाह होती हैं। भ्रंश घाटी क्या होती है मैं आप लोगों को बता देता हूं। देखिए जब एक बहुत बड़ा चट्टान होती है, इस चट्टान में अगर दरार पड़ जाए दो जगह, ये दरार एक ये पड़ गई और ये दरार क्या हो गई, ये पड़ गई। ये दरार पड़ने के कारण एक हिस्सा जो है नीचे खसक जाता है। दरार पड़ने के कारण ये बीच वाला हिस्सा मान लो नीचे खसक गया, तो ऑब्वियसली ये दोनों हिस्से ऊपर हो जाएंगे कि नहीं? बिल्कुल, ये दोनों हिस्से क्या हो जाएंगे, ऊपर हो जाएंगे। जब ये दोनों हिस्से ऊपर हो जाएंगे तो बीच में एक नाली बन जाएगी, मतलब दो पर्वतों के बीच में क्या बन जाएगी, एक नाली। इसी नाली को हम लोग बोलते हैं भ्रंश घाटी। क्या बोलते हैं? रिफ्ट वैली या फिर भ्रंश घाटी। तो नर्मदा के पास ना ऑप्शन ही नहीं बचता है। नर्मदा क्या है और ताप्ती क्या है, एक ऐसी रिवर है जो भ्रंश घाटी में बहती है, तो उसको ढाल से फर्क नहीं पड़ता। और हम लोगों को पता है, जब देखिए इसके पहले, इसलिए मैं बोल रहा था मैप आप लोगों को ध्यान रखना है। देखिए यहां पर मैप देखिए, यहां पर दो पर्वतमाला स्थित है। देखिए एक विंध्य श्रेणी और एक सतपुड़ा श्रेणी, इनके बीच में एक नदी प्रवाहित होती है, इस नदी का नाम है नर्मदा। नर्मदा के पास ऑप्शन नहीं है विंध्य के उस साइड जाने का और सतपुड़ा के साइड जाने का, दो पर्वतों के बीच में बह रही है, दो पर्वतों के बीच में बह रही है और दो पर्वतों के बीच में बहने के कारण या भ्रंश घाटी में बहने के कारण यह नदी अपना पानी जो है बंगाल की खाड़ी में ना ले जाकर कहां पर ले जा रही है, ले जा रही है वो अपना पानी अरब सागर में या फिर खंबात की खाड़ी, देखिए यहां पर अपना पानी ले जा रही है। जैसा कि मैंने डायग्राम में अभी आप लोगों को बताया कि चट्टान जो होती है, चट्टान में अगर दरार पड़ जाए दो जगह से, देखिए चट्टान ये है और यहां पर दरार पड़ गई, ये वाला हिस्सा तो क्या हो गया, नीचे चला गया, तो कंपैरेटिवली तुलनात्मक रूप से ये वाला हिस्सा क्या हो गया, ऊपर चला गया।
कुछ ऐसी स्थलाकृति जो है यहाँ पर देखने को मिल जाती है, ऐसी इस तरीके से ये स्थलाकृति। ये वाला हिस्सा नीचे चला गया देखिए, और ये दोनों हिस्से क्या हो गए ऊपर। इसी का ही एक दूसरा वाला फॉर्म मैंने यहां पर बना दिया। ये जो पर्वत है ना इसका नाम है विंध्याचल, और ये जो पर्वत है ना इसका नाम है सतपुड़ा। क्या है? इसका नाम है विंध्याचल और इसका नाम क्या है? सतपुड़ा। और इन दोनों के बीच से ही एक नदी प्रवाहित होती है जिसको बोला जाता है नर्मदा नदी। अब आप लोगों को समझ में आ गया होगा कि दक्षिणी पूर्व ढलान होने के बावजूद भारत की दो ऐसी नदियां हैं, नर्मदा और ताप्ती, जो अपना पानी बंगाल की खाड़ी में न ले जाकर अरब सागर, और अरब सागर में ही एक खाड़ी स्थित है जिसका नाम है खंबात की खाड़ी, वहां पर अपना पानी ले जाती हैं। और उसका कारण क्या है कि ये दो नदियां भ्रंश घाटी में स्थित हैं। ठीक है, समझ में आ गया आप लोगों को, यही बात यहां पर लिखी हुई है। ऐसा भ्रंश घाटी से ऊपर बहने के कारण है। प्रायद्वीपीय पठारों को पठारों का पठार कहते हैं। देखिए प्रायद्वीपीय जो पठार जो है ना, प्रायद्वीपीय पठार मतलब इस पूरे पठार की बात हो रही है। इस पठार को ना पठारों का पठार बोलते हैं। पठारों का पठार क्यों बोलते हैं? क्योंकि ये प्रायद्वीपीय पठार भी जो है फर्दर बहुत सारे पठारों में डिवाइड हो जाता है। कौन कौन से? इसको बोला, एक तो है केंद्रीय उच्च भूमि, फिर पूर्वी पठार, उत्तर पूर्वी पठार, दक्कन का पठार। ये सारे पठार जो है ना प्रायद्वीपीय पठार का ही क्या है, हिस्सा है। इसीलिए इसको क्या बोला जाता है? इसको बोला जाता है पठारों का पठार जो है प्रायद्वीपीय पठार को हम लोग बोलते हैं। लेकिन पढ़ने की दृष्टि से पूरे प्रायद्वीपीय पठार को हम लोग तीन भागों में बांट सकते हैं पढ़ने की दृष्टि से। कौन कौन से? मुख्य उच्चावच लक्षण। उच्चावच मतलब, उच्चावच का मतलब होता है एक जैसी स्थलाकृति या फिर ऊंचे नीचे जो लक्षण होते हैं ना, एक जगह मान लो ऊंचाई ऊंचाई है तो उसको हम लोगों ने एक जगह साइड कर दिया, एक हिस्सा थोड़ा नीचे है तो उसको हम लोगों ने साइड कर दिया। तो इस तरीके से जब हम लोग डिवीजन करते हैं ना तो पूरे प्रायद्वीपीय पठार को तीन भागों में हम लोग बांट सकते हैं। और ये तीन भाग कौन से हैं? एक है दक्कन का पठार, उसके बाद आता है मध्य उच्च भूभाग, और तीसरा जो आता है वो उत्तर पूर्वी पठार। ये तीनों पठार हम लोग अगर पढ़ लेते हैं तो पूरा प्रायद्वीपीय पठार हम लोगों को समझ में आ जाएगा। ये बात हम लोगों को समझनी है। तो सबसे पहले कौन सा पठार है? सबसे पहले आता है दक्कन का पठार। देखिए अब ये दक्कन के पठार की बाउंड्री क्या है? इसके पश्चिम में पश्चिमी घाट, पूर्व में पूर्वी घाट और उत्तर में सतपुड़ा, मैकाल और महादेव की पहाड़ियां हैं। अब कुछ नहीं है, बाउंड्री बताइए। ये दक्कन के पठार की अगर मैं बाउंड्री बता दूं यहां पर, तो ये बाउंड्री कौन कौन सी है? पश्चिमी घाट। पश्चिम में कौन सा घाट है? पश्चिमी घाट। पूर्व में कौन सा घाट है? पूर्वी घाट। उत्तर में कौन सी है? सतपुड़ा और मैकाल श्रेणी हम लोगों को देखने को मिलती है। और ये दक्कन का पठार यहां पर मैंने बना दिया है। पश्चिमी घाट को स्थानीय तौर पर अनेक नाम दिए गए हैं, जैसे कि महाराष्ट्र में सह्याद्री, कर्नाटक और तमिलनाडु में नीलगिरी और केरल में अन्नामलाई और इलायची की पहाड़ियां। देखिए जो पश्चिमी घाट है ना, पश्चिमी घाट, घाट का मतलब ये नहीं है जो आप लोगों आप लोग जनरली लेमन लैंग्वेज में समझते हैं। पश्चिमी घाट का यहाँ पर मतलब यह है कि दक्षिण भारत में ना एक लंबी पर्वतमाला हम लोगों को देखने को मिलती है। ये लंबी पर्वतमाला यहाँ पर मैंने बना दी। इस लंबी पर्वतमाला को हम लोग बोलते हैं वेस्टर्न घाट या पश्चिमी घाट। इसको एक नाम और है, इसका जो फेमस नाम है ये आप लोगों को याद रखना है, सह्याद्री। क्या बोला जाता है इसको? सह्याद्री बोला जाता है। कर्नाटक और तमिलनाडु में इसको नीलगिरी। देखिए पश्चिमी घाट और पूर्वी घाट, पश्चिमी घाट यहां मैंने बना ही दिया है, ऐसे ही पूर्वी घाट भी है। पश्चिमी घाट और पूर्वी घाट जहां पर मिलते हैं ना, उस स्थान का नाम है नीलगिरी। क्या नाम है? नीलगिरी। कुल मिला के पर्वत चोटी है, ये आप लोग याद रखिए।
और कहीं कहीं पर जो है नील नीलगिरी या कहीं कहीं पर इसको जो है अन्नामलाई और इलायची की पहाड़ियां बोलते हैं। वैसे तो अन्नामलाई की पहाड़ी अलग है, अन्नामलाई की पहाड़ी अलग है, इलायची या कार्डेमम की पहाड़ियां अलग है। अभी आप लोग इतना सिर्फ याद रखिए कि पश्चिमी घाट के ही अलग अलग क्या है नाम है। जब विस्तार से हम पश्चिमी घाट पढ़ेंगे ना तो ये सारी चीजें मैं आप लोगों को क्लियर कर दूंगा। अभी के लिए आप लोग ये याद रखिए कि पश्चिमी घाट का जो नाम है वो नाम क्या है, सह्याद्री है। पूर्वी घाट की तुलना में पश्चिमी घाट ऊंचे और अविरत हैं। देखिए इंपॉर्टेंट लाइन यहां पर लिखी हुई है, पूर्वी घाट की तुलना में पश्चिमी घाट ऊंचे हैं। ये जो घाट है ना, ये वाला पश्चिमी घाट, जनरली इसकी ऊंचाई क्या है ना, अधिक है। इसकी औसत ऊंचाई 1500 मीटर है। जो एवरेज जो एवरेज जो है ऊंचाई जो है ना पश्चिमी घाट की, वो कितनी है, 1500 मीटर। 1500 मीटर भी अच्छा खासा होता है, जो कि उत्तर से दक्षिण की ओर बढ़ती जाती है। मतलब कि उत्तर से दक्षिण हम अगर हम लोग चले, उत्तर से दक्षिण अगर हम लोग चलते हैं तो यहाँ पर जो है इसकी ऊंचाई पश्चिमी घाट की बढ़ जाती है। इसलिए दक्षिण भारत में कई हम लोगों को ऊंची ऊंची चोटियां देखने को मिलती है। जैसे कि दक्षिण भारत की सबसे ऊंची चोटी अगर आप लोगों से पूछ लिया जाए कि दक्षिण भारत की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है, तो दक्षिण भारत की सबसे ऊंची चोटी है वो है अनाईमुडी। ठीक है, क्या नाम है, अनाईमुडी। अन्नामलाई पर्वत पर्वतमाला एक स्थित है, अन्नामलाई पर्वतमाला। उस पर्वतमाला की सबसे ऊंची चोटी है अनाईमुडी, और यही अनाईमुडी चोटी दक्षिण भारत की सबसे ऊंची चोटी है। आप ऐसे याद रखिए कि हिमालय पर्वतमाला है, हिमालय पर्वतमाला की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है, माउंट एवरेस्ट। हिमालय एक पर्वतमाला है और उसकी सबसे ऊंची चोटी कौन सी है, माउंट एवरेस्ट। इसी तरीके से अन्नामलाई पर्वतमाला है और उसकी सबसे ऊंची चोटी कौन सी है, अनाईमुडी। और ये अनाईमुडी जो है दक्षिण भारत की भी सबसे ऊंची क्या है, चोटी है। यही बात यहां पर लिखी गई है, जो कि उत्तर से दक्षिण, मतलब यहां पर दक्षिण भारत में बहुत सी ऊंची ऊंची चोटियां हैं, जैसे अनाईमुडी, नीलगिरी, ये इस तरीके की ऊंची ऊंची चोटियां हम लोगों को देखने को मिलती है। नेक्स्ट स्लाइड पर चलते हैं। प्रायद्वीपीय पठार की सबसे ऊंची चोटी अनाईमुडी है। देखिए जो मैंने अभी आप लोगों को समझाया, और इसकी हाइट जो है आप लोगों को याद रखनी है। हाइट कितनी है, हाइट है छब्बीस पंचानवे, मतलब दो हजार छह सौ पंचानवे मीटर, जो कि पश्चिमी घाट की अन्नामलाई पहाड़ियों पर स्थित है। दूसरी सबसे ऊंची चोटी है डोडा बेटा। सबसे इंपॉर्टेंट अनाईमुडी के बाद जो फैक्ट हम लोगों को याद रखना है वो है डोडा बेटा। डोडा बेटा क्या है, नीलगिरी पहाड़ियों पर स्थित है। जैसे कि अन्नामलाई पर्वतमाला की सबसे ऊंची चोटी अनाईमुडी है, इसी तरीके से नीलगिरी पर्वतमाला की सबसे ऊंची चोटी है वो है डोडा बेटा। क्या नाम है, डोडा बेटा, और ये नीलगिरी पहाड़ियों पर स्थित है। कुछ नहीं है, ज्यादा टफ नहीं है। एनसीईआरटी में जो डायग्राम बना हुआ है ना, वो डायग्राम को ही देखकर आप लोगों को मैं समझा रहा हूं। यहां पर जब आप डायग्राम में देखेंगे ना, अपनी बुक खोलेंगे तो बुक में आप लोगों को नीलगिरी पर्वतमाला, अनाईमुडी पर्वतमाला देखने को मिल जाएगी बहुत अच्छे से। लेकिन बुक खोलना जरूरी है ना, आप लोग बुक ही नहीं खोलते। बुक सबसे पहले अपने सामने बुक रखें और बुक को देखते हुए, बुक के डायग्राम देखते हुए ये वीडियो लेक्चर्स आप लोगों को देखना है, तभी आप लोगों की तैयारी बहुत अच्छे से होगी। मैं बार बार जब हम लोगों ने ये बुक पढ़ना स्टार्ट किया था ना, तभी मैंने आप लोगों को बता दिया था कि Geography अगर आप लोगों को बहुत अच्छी करनी है, भूगोल अगर आप लोगों को बहुत अच्छे से पढ़ना है, तो आप लोगों को डायग्राम आप लोगों को याद होने चाहिए। डायग्राम से अगर आप लोग पढ़ेंगे ना तो आप लोगों को लिखने की जरूरत नहीं पड़ेगी। डायग्राम आप लोग बना दें, वो डायग्राम में चीजें आप लोगों को देखकर लिखनी है, कोई रटना थोड़ी ना है। तो यहाँ पर ये डायग्राम जो है ना मैंने एनसीईआरटी का ही उठाया है, आप लोग डायग्राम देख लें, वहां पर ये सारी पर्वतमालाएं या चोटियां जो है वो दी गई हैं। देखिए क्या लिखा हुआ है, दूसरी सबसे ऊंची चोटी डोडा बेटा है, ये नीलगिरी पहाड़ियों पर स्थित है। ज्यादातर प्रायद्वीपीय नदियों की उत्पत्ति पश्चिमी घाट से होती है। देखिए प्रायद्वीप आप लोगों को पता है, आप लोगों को पश्चिमी घाट भी पता है, पश्चिमी घाट ये मैंने आप लोगों को बता दिया। क्या होता है ना, दक्षिण भारत में जो भी अधिकतर नदियां निकलती हैं दक्षिण भारत में, वो पश्चिमी घाट से ही निकलती हैं। ये पर्वतमाला से ही बहुत सारी नदियां निकलती हैं और ले कहाँ जाती है अपना पानी, ले जाती हैं बंगाल की खाड़ी में। पश्चिमी घाट से निकलती हैं और बंगाल की खाड़ी में अपना जल क्या कर देती हैं, विसर्जित कर देती हैं। पूर्वी घाट अविरत नहीं है और महानदी, गोदावरी, कृष्णा और कावेरी नदियों द्वारा क्या है, अविरत जो है अपर्दित है। कुछ नहीं है, समझने वाली लाइन यह है कि भैया मैंने आप लोगों को पहले ही बता चुका हूं कि पश्चिमी घाट क्या है, सतत है। सतत मतलब कंटिन्यूअस है, बीच में ब्रेक नहीं है। उसके विपरीत जो पूर्वी घाट जो है ना, बीच बीच में टूटी हुई श्रृंखला से मिलकर बना हुआ है, बीच बीच में टूटा हुआ है। और उसका कारण क्या है कि यहाँ पर जो नदियां पश्चिमी घाट से निकलती हैं ना, वो नदियां पूर्वी घाट को काट देती हैं। पूर्वी घाट को जब काट देती हैं तो बीच में गैप आ जाते हैं। इसलिए यहाँ पर ये जो लिखा हुआ है ना कि पूर्वी घाट अविरत नहीं है, मतलब कंटिन्यूअस नहीं है, बस यही बात यहाँ पर लिखी हुई है। और क्यों नहीं है, क्योंकि महानदी, गोदावरी, कृष्णा और कावेरी नदियों ने ये जो पूर्वी घाट है इसको काट दिया है। नेक्स्ट लाइन, यहाँ की कुछ प्रमुख पर्वत श्रेणियां जवाडी, पालकोंडा श्रेणी, नन्ना नल्लामलाई पहाड़ियां, महेंद्रगिरी की पहाड़ियां हैं। मतलब पूर्वी घाट पर या फिर दक्षिण भारत में आप लोगों को दक्कन के पठार में कुछ पर्वतमालाएं देखने को मिलेंगी। और वो पर्वतमालाएं कौन सी है, जवादी की पहाड़ियां, पालकोंडा श्रेणी, नन्ना नल्लामलाई पहाड़ियां और महेंद्रगिरी की पहाड़ियां। ये पहाड़ियां आप लोगों को अगर मैप में या एनसीईआरटी की बुक में नहीं मिलती है ना, तो कृपया करके ये पहाड़ियां आप गूगल पर सर्च करें, ये देखें कि ये पहाड़ियां हम लोग जब मैप पर बनाएंगे तो ये पहाड़ियां कहां पर, क्योंकि मैप बेस्ड क्वेश्चन भी आप लोगों से पूछे जाएंगे। हम लोगों को पता है ना कि Geography में तीन बुक पढ़नी है, तीन बुक में एक बुक क्या है पता है ना, एक बुक क्या है, प्रैक्टिकल की बुक है। उस बुक में मैप पर ही तो नंबर मिलेंगे और मैप पर ये लोकेट करने को आएगा भैया, तभी तो मैं बता रहा हूं कि वहां पर कौन कौन सी श्रेणियां हैं, जवाडी की पहाड़ियां, पालकोंडा श्रेणी, नल्लामलाई पहाड़ियां और महेंद्रगिरी की पहाड़ियां। पूर्वी और पश्चिमी घाट नीलगिरी की पहाड़ियों में आपस में मिलते हैं। ये बात मैं पहले ही बता चुका हूं कि प्रायद्वीपीय भारत में पश्चिमी घाट और पूर्वी घाट का जो मिलन होता है वो होता है एक जगह पर, और उस जगह का नाम क्या है, नीलगिरी। क्या नाम है, नीलगिरी। ठीक है, उम्मीद करता हूं ये वाली स्लाइड भी आप लोगों को समझ में आ गई होगी। नेक्स्ट हम लोगों को पढ़ना है मध्य उच्च भूभाग। मैंने आप लोगों को बताया था कि प्रायद्वीपीय पठार जो है तीन भागों में हम लोग पढ़ने की दृष्टि से उसको पढ़ेंगे। पहला दक्कन का पठार और नेक्स्ट क्या आता है, नेक्स्ट आता है मध्य उच्च भाग। क्या लिखा हुआ है इसमें, पश्चिम में अरावली पर्वत इसकी सीमा बनाते हैं, इसके दक्षिण में सतपुड़ा पठार उत्कृष्ट पठार की श्रेणी से बना हुआ है, जिनकी समुद्र तल से ऊंचाई 600 से 900 मीटर है। भाई जिस तरीके से दक्कन के पठार की मैंने बाउंड्री बनाई थी, उसी तरीके से एक मध्य उच्च भूमि के पठार की हम लोगों को जो है सीमा रेखा बनानी है। वो सीमा रेखा क्या है, पश्चिम में अरावली पर्वत है, दक्षिण में क्या है, सतपुड़ा पर्वत है, और एवरेज हाइट क्या है, एवरेज हाइट है 600 से 900 मीटर। ये दक्कन के पठार की उत्तरी सीमा बनाते हैं। ऑब्वियसली दक्कन का पठार यहां पर था, इसके उत्तर में कौन सा पठार है, मध्य उच्च भूभाग।
कि अवशिष्ट पर्वतों के उत्कृष्ट उदाहरण है जो कि काफी हद तक अपर्दित है और इनकी श्रृंखला टूटी हुई है। आप लोगों को पता होना चाहिए कि अवशिष्ट पर्वत क्या होते हैं। देखिए कुछ पर्वत क्या है ना, बहुत पुराने हैं, बहुत पुराने पर्वतमाला, जैसे कि आप जब पुराने हो जाते हैं ना, आप, मैं आपकी बात कर रहा हूँ, आज आप बच्चे हैं, धीरे धीरे आप लोग क्या होंगे, युवा होंगे, युवा होने के बाद क्या होंगे, आप लोग बूढ़े होंगे। जैसे इंसानों की एक लाइफ होती है ना, वैसी पर्वतों की भी एक लाइफ होती है। जो पर्वत बहुत पुराने होते हैं ना, वो सदियों से क्या झेल रहे हैं, सदियों से वो झेलते आ रहे हैं भाई, धूप, बारिश, पानी, सब सब चीजों का सामना कर रहे हैं। तो धीरे धीरे ये जो पर्वत है ना, पहले ऐसे थे, मान लो इनकी पीक जो थी ना एकदम तीक्ष्ण, जो ढाल थी ना एकदम तीक्ष्ण थी, एकदम स्लोप बहुत ज्यादा थी, लेकिन धीरे धीरे हवा, पानी, धूल, मिट्टी से क्या हो गया ना, ये पर्वत बेचारे घिस पिट गए हैं और इनकी ढाल जो है ना कुछ ऐसी कुछ बची हुई है। और इन पर्वत को हम लोग बोलते हैं, इसका ही जो मॉडिफिकेशन हुआ है ना, ये इसका ही मॉडिफिकेशन है, इसका ही परिवर्तित रूप है, इसको बोलते बोलते हैं हम लोग अवशिष्ट पर्वत। ये पर्वत इतने कट फिट कर इतने छोटे हो जाते हैं कि इनकी हाइट ही नहीं बचती। तो अवशिष्ट पर्वतों के उदाहरण क्या है, अरावली पर्वत क्या है, एक अवशिष्ट पर्वत है जो बहुत ज्यादा घिस गया है। तो यही चीज यहां पर लिखी हुई है कि ये दक्कन के पठार की उत्तरी सीमा बनाते हैं, अवशिष्ट पर्वतों के उत्कृष्ट उदाहरण है जो कि काफी हद तक क्या है, अपर्दित। अपर्दित मतलब अपर्दन के कारण ही तो ये बना हुआ है और इनकी श्रृंखला टूटी हुई है। बस प्रायद्वीपीय पठार के इस भाग का विस्तार जैसलमेर तक है। यहां तक, यहां यह अनुदैर्ध्य रेत के टिब्बों और चपाकार रेतीले टिब्बों से क्या, टिब्बों से क्या है, ढके हैं। क्या बोला है कि मध्य उच्च भाग जो है ना, इसकी जो बाउंड्री या विस्तार जो है ना, वो जैसलमेर तक है और जैसलमेर तक है। अनुदैर्ध्य रूप में ये रेत के टिब्बों और चपका चपकार जो आकृति है ना, उनसे ढके हुए हैं। और ये चपकार आकृति कौन कौन सी है ना, मैं आप लोगों को बता दे रहा हूं। देखिए क्या होते हैं ना, रेत द्वारा निर्मित भी बहुत सारी स्थलाकृतियां होती हैं, रेत के द्वारा भी बहुत सी स्थलाकृतियां बनती हैं। जैसे आप मरुस्थल में जाएंगे ना, तो आप लोगों को एक चांद जैसी स्थलाकृति देखने को मिलती है, जिसको हम लोग बोलते हैं बरखान। क्या बोलते हैं? बरखान। जब हम रेत की स्थलाकृति पढ़ेंगे तो अब आप लोगों को देखने को मिलेगा। एक छत्ते जैसी स्थलाकृति बन जाती है जिसको बोला जाता है छत्रक। क्या बोलते हैं? छत्रक। तो यही स्थलाकृतियां हम लोगों को जो है ना मध्य उच्च भाग में देखने को मिलती हैं। बस यही बात यहां पर लिखी हुई है। और क्या लिखा है, अपने भूगर्भीय इतिहास में यह क्षेत्र कायांतरित प्रक्रिया से गुजर चुका है और कायांतरित चट्टानें जैसे जैसे संगमरमर, स्लेट, नाइस जो है इसका प्रमाण है। मतलब कायांतरित चट्टानों के उदाहरण जब हम लोग देखते हैं ना, तो कायांतरित चट्टानें कौन सी हैं? एक तो संगमरमर एक कायांतरित चट्टान है, स्लेट एक कायांतरित चट्टान है, नीस जो है एक कायांतरित चट्टान है। समुद्र तल से मध्य उच्च भूभाग की ऊंचाई 700 से 1000 मीटर के बीच है। उत्तर उत्तर पूर्वी दिशा में इसकी ऊंचाई कम होती चली जाती है। यमुना की अधिकतर सहायक नदियां विंध्याचल और कैमूर श्रेणियों से यहां पर निकलती हैं। मध्य उच्च भाग की जो औसत ऊंचाई है ना, वो क्या है, 700 से 1000 मीटर। बस यही लाइन इंपॉर्टेंट है। और मध्य उच्च भाग में भी बहुत सारी नदियां बहती हैं और ये नदियों की उत्पत्ति कहां से होती है? ये नदियों की उत्पत्ति होती है विंध्याचल और कैमूर श्रेणियों से। बनास चंबल की एक मुख्य सहायक नदी है जो पश्चिम में अरावली से निकलती है। मध्य उच्च भूभाग का पूर्वी विस्तार राजमहल की पहाड़ियों तक है, जिनके दक्षिण में स्थित छोटा नागपुर का पठार खनिज पदार्थों का क्या है, भंडार है।
मध्य उच्च भूभाग के बारे में ही कुछ बातें यहाँ पर लिखी हुई हैं कि इसकी बाउंड्री कहाँ तक है। इसकी बाउंड्री क्या है, अरावली से लेकर कहाँ तक है, पूर्व में देखें तो राजमहल की पहाड़ियां राजस्थान तक हम लोगों को देखने को मिलती है। इसके दक्षिण में छोटा नागपुर का जो पठार है वो खनिज पदार्थों का क्या है, भंडार है। छोटा नागपुर का पठार आप लोगों ने सुना होगा, छोटा नागपुर के पठार में कोयला, लोहा, जितने भी इंपॉर्टेंट खनिज है देखने को मिलते हैं। और ये सब किसका हिस्सा है, ये सब हिस्सा है मध्य उच्च भूभाग का। और हम लोगों को पता है प्रायद्वीपीय पठार तीन हिस्से में हम लोगों को पढ़ना है और लास्ट वाला जो हिस्सा है, लास्ट वाले हिस्से का नाम है पूर्वी पठार। क्या बोला है कि वास्तव में प्रायद्वीपीय पठार का ही एक विस्तारित भाग है। देखिए ये प्रायद्वीपीय भाग आप लोगों को दिख रहा होगा, ये प्रायद्वीपीय भाग, इसका ही एक विस्तार, देखिए यहां पर मैंने विस्तार बनाया है, ये विस्तार जो है ना वो उत्तर पूर्वी पठार है। ये जो पठार है ना ये प्रायद्वीपीय पठार का ही क्या है, विस्तार है। वास्तव में प्रायद्वीपीय पठार का विस्तारित भाग है। यह माना जाता है कि हिमालय उत्पत्ति के समय इंडियन प्लेट के उत्तर पूर्वी दिशा में खिसकने के कारण राजमहल पहाड़ियों और मेघालय के बीच एक भ्रंश घाटी बनने से यह भाग क्या हो गया, अलग हो गया। देखिए जब हम लोगों ने बुक पढ़ाई बुक पढ़ना स्टार्ट किया था तब हम लोगों ने यह देखा था कि एक प्लेट होती है जिसको हम लोग बोलते हैं इंडियन प्लेट, और एक प्लेट है जिसका नाम क्या है, यूरेशियन प्लेट। इंडियन प्लेट के यूरेशियन प्लेट से टकराने के कारण एक पर्वतमाला बनी है जिसको हम लोग बोलते हैं हिमालय पर्वतमाला। और ये जो प्लेट है, ये जो इंडियन प्लेट है, यूरेशियन प्लेट से कहीं ना कहीं अलग हुई है और अलग होने के क्रम में ही ये वाला जो पठार है ना वो बना हुआ है। ये पठार जो है ना उत्तर पूर्वी पठार अलग होने के क्रम में ही क्या है, बना हुआ है। और यही बात यहां पर लिखी हुई है कि हिमालय की उत्पत्ति के समय इंडियन प्लेट के उत्तर पूर्वी दिशा में खिसकने के कारण ये प्लेट भैया इधर खिसक रही थी और ये वाली प्लेट दक्षिण की दिशा में खिसक रही थी, तभी तो हिमालय पर्वत बना हुआ है ना, बस यही तो लिखा हुआ है। इंडियन उत्तर पूर्वी दिशा में खिसकने के कारण राजमहल पहाड़ियों और मेघालय के बीच भ्रंश घाटी बनने से ये पठार क्या है, अलग हो गया है। तो ये पठार अलग कैसे हो गया, यही बात यहां पर लिखी हुई है। बाद में यह नदी द्वारा जमा किए गए जलोढ़ द्वारा पाट दिया गया है। क्या होता है हम लोगों को पता है, ये वाला जो पठार है ना, यहां से बहुत सी नदियां, गंगा जो है अपना पानी ले जा रही है, फिर दामोदर रिवर है, फिर यमुना रिवर है, फिर ब्रह्मपुत्र रिवर है, यहां पर बहुत सी नदियों का जो जलोढ़ है, मिट्टी जो है, गाद जो है ना, वो इकट्ठी हुई है। और जो मिट्टी गाद नदियों द्वारा लाई जाती है उस मिट्टी को हम लोग बोलते हैं जलोढ़ मिट्टी। बस यही बात यहां पर लिखी हुई है। आज मेघालय और कार्बी आंगलोंग पठार इसी के कारण कारण से मुख्य प्रायद्वीपीय पठार से क्या है, अलग हैं। जो कार्बी आंगलोंग का पठार है और मेघालय का जो पठार है, कार्बी आंगलोंग का पठार और मेघालय का पठार इसीलिए किस लिए अलग है, इसके अलग होने का कारण क्या है कि ये जो उत्तर पूर्वी का जो पठार है वो एक बाउंड्री अलग करता है, किससे, पूरे प्रायद्वीपीय पठार से। बस यही बात यहां पर लिखी हुई है। उम्मीद करता हूं आप एक एक लाइन पढ़ेंगे ना तो सारी बातें क्लियर हो जाएंगी। उम्मीद करता हूं ये स्लाइड आप लोगों को समझ में आ गई होगी। असम की कार्बी आंगलोंग की पहाड़ियां भी इसी का विस्तार हैं। छोटा नागपुर के पठार की तरह मेघालय के पठार भी कोयला, लोहा, सिलेमेनाइट, चूने के पत्थर, यूरेनियम जैसे खनिज पदार्थों का क्या है, भंडार है। जैसा मैंने आप लोगों को बताया कि छोटा नागपुर का पठार या दक्कन के पठार या जिस तरीके के पठार हम लोगों ने यहाँ पर पढ़े, वो पठार कोई ना कोई खनिज अपने अंदर समेटे हुए हैं। तो इसी तरीके से जो हम लोगों ने उत्तर पूर्वी पठार यहाँ पर पढ़ा, वो उत्तर पूर्वी पठार में भी बहुत सारे खनिज हम लोगों को देखने को मिलते हैं। कौन कौन से खनिज? कोयला, लोहा, सिलेमनाइट और चूने का पत्थर। इस क्षेत्र में अधिकतर वर्षा दक्षिण पश्चिमी मानसून से होती है। परिणाम स्वरूप मेघालय का पठार एक अति अपर्दित अति अपर्दित भूतल है। चेरापूंजी नग्न चट्टानों से ढका स्थल हम लोगों को देखने को मिलता है। यहाँ पर क्या है, उत्तर पूर्वी जो पठार है वहां पर जो वर्षा देखने को मिलती है ना, वो जो वर्षा है वो दक्षिण पश्चिमी मानसून से हम लोगों को देखने को मिलती है। तो हम लोगों को ये पता है कि भारत में जो अधिकतर वर्षा होती है वो वर्षा चेरापूंजी एक स्थल है वहां पर देखने को मिलती है। तो चेरापूंजी और अब जो है वर्तमान में जो स्थल जिसका हम लोग नाम जानते हैं मासिनराम, चेरापूंजी के पास ही एक जगह है जिसको हम लोग बोलते हैं मासिनराम। यहाँ पर क्या है, बारिश बहुत ज्यादा होती है। बारिश होने के कारण ये वाला जो स्थल है, उत्तर पूर्वी जो पठार है, वो पठार क्या है, बहुत ज्यादा अपर्दित है। बहुत ज्यादा अपर्दित होने के कारण यहां पर जो चट्टाने हैं ना, वहां पर जो वनस्पति जो है ना वो नहीं के बराबर है, मतलब वनस्पति उग ही नहीं पाती, इतना ज्यादा अपर्दन हम लोगों को देखने को इस क्षेत्र में मिलता है। और यही बातें यहां पर लिखी हुई हैं, फिर से मैं पढ़ दे रहा हूं। क्या लिखा हुआ है कि इस क्षेत्र में अधिकतर वर्षा दक्षिण पश्चिमी मानसून से होती है। परिणाम स्वरूप मेघालय का पठार एक अति अपर्दित भूतल है। चेरापूंजी नग्न चट्टानों से ढका स्थल है और यहां पर वनस्पति लगभग नहीं के बराबर है। और यही चीज यहां पर देखने को मिलती है हम लोगों को। देखिए, प्रायद्वीपीय पठार में कुछ जनजातियां जो हैं निवास करती हैं और वो जनजातियों के नाम क्या है, उन जनजातियों के नाम है गारो, खासी और जयंतिया की पहाड़ियां। देखिए, जो प्रायद्वीपीय पठार जो है ना, उसको हम लोग क्या है, इसमें आवास करने वाली जनजातियों के आधार पर ही मेघालय के पठार को तीन भागों में बांटते हैं। मेघालय का पठार देखिए, मैं डायग्राम यहां पर बना दे रहा हूं, ये मेघालय है, सपोज करिए मेघालय स्टेट है। मेघालय स्टेट में ही तीन पहाड़ियां हम लोगों को देखने को मिलती है। एक पहाड़ी का नाम है गारो, एक पहाड़ी है जिसका नाम है खासी, खांसी नहीं खासी, गारो, खासी, और एक जो पहाड़ी है उसका नाम है जयंतिया। क्या नाम है? जयंतिया। तो ये जो गारो, खासी और जयंतिया पहाड़ियां ना, ये दरअसल क्या है, जनजातियों के नाम भी हैं। एक जनजाति है जिसका नाम है गारो, एक जनजाति है जिसका नाम है खासी और एक जनजाति है जिसका नाम क्या है, जयंतिया। देखिए यहां पर मैंने पहले भी ये वाला डायग्राम यूज कर चुका हूं। ये मेघालय मैंने यहां पर बनाया हुआ है और यहां पर गारो, खासी और जयंतिया का नाम लिखा हुआ है। और ये गारो, खासी जो जयंतिया, ये पहाड़ियां भी हैं और पहाड़ियों का नामकरण जो है वो यहां निवास करने वाली जनजातियों के नाम पर ही किया गया है, गारो, खासी और जयंतिया की पहाड़ियां। तो उम्मीद करता हूं पूरा प्रायद्वीपीय पठार आप लोगों को बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा। प्रायद्वीपीय पठार को हम लोगों ने तीन हिस्सों में बांटा था। एक हिस्सा था दक्कन का पठार, दूसरा हिस्सा था मध्य उच्च भूमि और एक था उत्तर पूर्वी पठार। तो प्रायद्वीपीय पठार बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। कौन कौन से खनिज यहां पर मिलते हैं वो आप लोगों को याद रखना है, कौन कौन सी बाउंड्री इस प्रायद्वीपीय पठार की आती है वो आप लोगों को याद रखनी है। और ये वाली स्लाइड जो गारो खासी जयंतियां जो है मेघालय के पठार में पड़ती हैं और ये जनजातियों के नाम पर यहाँ पर पहाड़ी है, ये चीज आप लोगों को याद रखनी है। तो उम्मीद करता हूं आज की वाली वीडियो आप लोगों को बहुत अच्छे से समझ में आई होगी। इसी तरीके की और वीडियोस देखने के लिए आप मैग्नेट ब्रेन्स चैनल के साथ जुड़ सकते हैं। हम लोग आपके लिए cbse board, Delhi board, bihar board, UP board, mp board, Rajasthan board में क्लासेस लेकर आए हैं। साथ ही साथ आप लोगों को यहाँ पर वैदिक मैथ्स, क्रैश कोर्स और स्पोकन इंग्लिश की क्लासेस भी जो है देखने को मिलती हैं। अगर आप लोग हमारे सोशल मीडिया चैनल्स के साथ जुड़ना चाहते हैं तो आप यूट्यूब, फेसबुक, इंस्टाग्राम, ट्विटर और व्हाट्सएप के माध्यम से हमसे जुड़ सकते हैं। हमारा जो इंटरफेस है वेबसाइट का वो इस तरीके से कुछ दिखता है, जिसके माध्यम से आप हमसे कनेक्ट हो सकते हैं। ई बुक और ई नोट्स अगर आप लोगों को चाहिए तो लिंक जो है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। आज की वीडियो में इतना ही। Thank you, thank you so much.